Hello everyone, welcome on my channel. आप सभी को पता होगा कि SSC CGL का जो सिलेबस है वो चेंज हो गया है और अभी notification आया है लगभग बीस हज़ार वैकेंसीज की। और ये notification मिशन मोड से भरा जाएगा, यानी कि बहुत ही जल्दी ये वैकेंसीज भरे जाएंगे। तो जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि अभी सिलेबस चेंज हुआ है तो कट ऑफ जो है वो थोड़ा डाउन जाएगा, क्योंकि नया चीज़ है तो लोगों को इसको अडॉप्ट करने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो इस वीडियो में जो सिलेबस चेंज हुए हैं उसके बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा और आपको कंपेयर भी करके बताऊंगा कि पहले क्या था और अभी जो है वो क्या हो गया है। तो सिलेबस को देखने से पहले ये जो notification है उसको हम देख लेते हैं। तो आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन भरने का डेट है वो 17 सितंबर से लेके 8 अक्टूबर तक है। इस बीच में आप ऑनलाइन एप्लीकेशन भर सकते हैं। और लास्ट डेट जो है वो 8 अक्टूबर को है, वो रात के 11 बजे तक। इसके बाद आप एप्लीकेशन जो है ऑनलाइन नहीं भर सकते हैं। तो आप जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो एलिजिबल हैं वो 8 अक्टूबर से पहले पहले अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन भर दीजिएगा। और लास्ट डेट जो है ऑफलाइन चालान का वो 8 अक्टूबर है रात के 11 बजे तक। और ऑनलाइन पेमेंट का जो लास्ट डेट है वो 9 अक्टूबर है और रात के 11 बजे तक। तो आप 9 अक्टूबर से पहले पहले जो है ऑनलाइन पेमेंट कर दीजिएगा। और टायर 1 जो है आपका एग्ज़ाम लगभग दिसंबर 22 में होगा, टेंटेटिव डेट है, हो सके 23 में भी चला जाइए। और टायर 1 होने के बाद आपका टायर 2 के बारे में आपको बाद में बताया जाएगा। तो ये जो है आपका notification के बारे में सारा चीज़ है, इसको आप ध्यान रखिएगा, इस हिसाब से अपना फॉर्म आप भर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम और देखते हैं कि सिलेबस में क्या-क्या चेंजेज आए हैं। तो पहला एक चेंज आया है कि टायर 3 जो है अब नहीं होगा। टायर 3 जो होता था डिस्क्रिप्टिव वो अब ख़त्म हो गया है। अब टायर 1 और टायर 2 ही एग्जाम केवल होगा। और टायर 1 जो पहले होता था उसी तरह से टायर 1 होगा, लेकिन इस बार जो है ये क्वालिफाइंग होगा, यानी कि इसका जो नंबर है आपके फाइनल मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ेगा। पहले क्या होता था कि टायर 1 का भी नंबर जो है वो फाइनल मेरिट लिस्ट में जुड़ता था, लेकिन इस बार ये नहीं होगा। और इसमें जो है आपको रीजनिंग के 25 क्वेश्चंस रहेंगे, जनरल अवेयरनेस के 25, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 25 और इंग्लिश के 25। और एक एक क्वेश्चन जो है वो दो दो मार्क का होगा और टोटल जो मार्क्स होंगे वो 200 के होंगे। और इसमें जो है एक गलती पे आपको आधा नंबर कटेगा, यानी कि अगर आपने दो गलतियां की तो आपका एक नंबर जो है वो कट हो जाएगा। और टाइम जो आपको मिलेगा इसके लिए वो एक घंटा मिलेगा, 1 आवर। और एक चीज़ ध्यान दीजिए कि इस बार जो है एसएससी ने टायर 1 में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी रखा है, यानी इतना तो आपको आना ही चाहिए। उसके बाद ये जो है कट ऑफ जो है वो सेट करेंगे। तो यूआर के लिए 30% है, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 25% और अदर्स के लिए 20%। ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको लाने ही हैं। और उसके बाद जैसा पेपर होगा वैसा कट ऑफ सेट किया जाएगा एसएससी के द्वारा। तो अब हम देखते हैं कि टायर 2 में जो है वो क्या-क्या बदलाव आए हैं। तो इसमें जो है सेशन होगा, सेशन 1 और सेशन 2।
और सेशन वन में जो है वो तीन सेक्शन होंगे, सेक्शन वन, सेक्शन टू और सेक्शन थ्री। तो जो पहला सेक्शन होगा उसमें आपका मैथ और रीजनिंग का टेस्ट होगा और इसमें जो है तीस तीस क्वेश्चन आएंगे, तीस मैथ के और तीस रीजनिंग के, और ये तीन तीन नंबर के एक क्वेश्चन होंगे, यानी कि टोटल मार्क्स जो होगा वो 180 का होगा। और इसके लिए आपको एक घंटा दिया जाएगा ये दोनों के लिए, यानी कि आपको एक घंटा इसमें बिताना ही है मैथ और रीजनिंग में। इसमें ऐसा नहीं होगा कि आप अगर पहले कर लेते हैं तो आप सेक्शन टू में जो है वो स्विच कर सकते हैं, नहीं, आपको इसमें एक घंटा ही देना होगा। उसके बाद जो है सेक्शन टू खुलेगा, तो सेक्शन टू जब खुलेगा तो उसमें आपको इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस आएगा और इसमें जो है इंग्लिश 45 क्वेश्चंस रहेंगे और जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन रहेंगे, यानी टोटल 70 क्वेश्चन, और ये रहेंगे 210 नंबर के, और इसके लिए भी आपको एक घंटा ही दिया जाएगा। तो इसमें जो है एसएससी ने क्या थोड़ा गड़बड़ किया है, देखिए इंग्लिश और जो जनरल अवेयरनेस है वो अगर आपको आता है तो आप बहुत ही जल्दी कर सकते हैं, मुश्किल से आधा घंटा के अंदर। तो इसमें जो आधा घंटा आपका समय बचेगा वो आप मैथ और रीजनिंग में यूज नहीं कर सकते हैं। मैथ और रीजनिंग का जो मॉड्यूल खुलेगा वो केवल एक घंटा ही आपको दिया जाएगा। तो ये जो है काफ़ी बड़ा चेंजेस लाया है एसएससी, इसको आप ध्यान रखिएगा। तो इसमें जो है दो घंटा आपका हो गया, टू आवर्स में आपने मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस का टेस्ट दे दिया, वो लगातार चलता रहेगा। उसके बाद आपको कंप्यूटर के लिए पंद्रह मिनट दिया जाएगा और कंप्यूटर में जो है बीस क्वेश्चन आएंगे और एक एक क्वेश्चन जो है वो तीन नंबर के होंगे और टोटल साठ नंबर का जो है वो कंप्यूटर होगा। लेकिन कंप्यूटर क्या होगा, क्वालिफाइंग होगा, इसका जो है नंबर आपके फाइनल मेरिट लिस्ट में नहीं जुटेगा। तो आपका फाइनल मेरिट लिस्ट जो बनेगा वो 180, ये जो नंबर है, और ये 210, यानी कि 390 पे आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। और इसी नंबर पे जो है आपको अलग-अलग डिपार्टमेंट आपके चॉइस के अनुसार आपको दिया जाएगा। बाकी जो ये पेपर टू है स्टैटिस्टिक्स और general studies, finance and economics का, वो जो जेएसओ के लिए एग्जाम देंगे उनके लिए ये है। और एक जो है इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें रह गया कि इसमें जो है निगेटिव मार्किंग जो रहेगा आपका वो वन बाई थर्ड रहेगा, यानी कि आपने अगर तीन गलतियां की तो आपका एक नंबर जो है वो चला जाएगा। जैसे कि सीडीएस में होता है आपका, एफ कैट में होता है, ठीक। उसके बाद जो है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम देख लेते हैं कि टायर थ्री का एग्जाम जो है जो डिस्क्रिप्टिव होता था वो अब नहीं होगा। उसके बाद मेन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता था वो पहले एसएससी कराता था, लेकिन अब क्या करेगा एसएससी कि टायर टू लेने के बाद वो फाइनल रिजल्ट आपको दे देगा और उसके बाद वो डिपार्टमेंट भी अलॉट कर देगा, और जो डिपार्टमेंट अलॉट हुआ है आपको उसकी जिम्मेवारी है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना, आपका मेडिकल कराना।
तो एसएससी जो है अब इससे छुटकारा पा लिया है, तो इससे आपका रिजल्ट जो है वो क्या होगा, जल्दी आएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लगता था एसएससी को ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल ये सब कराने में। और जैसा मैंने आपको बता दिया कि बीस हज़ार वैकेंसी आई है और ये मिशन मोड के तहत भरा जाएगा, यानी बहुत ही फास्ट मोड में इसे भरा जाएगा। तो जल्दी ही बीस हज़ार नए चेहरे आपको एसएससी में देखने को मिलेंगे, आप भी उसमें से एक हो सकते हैं अगर आप अच्छी तैयारी कर रहे हैं तो। उसके बाद एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है सिलेबस चेंज। सिलेबस में भी कुछ चेंजेज आए हैं जो पहले से कंपेयर करने पे पता चला है कि मैथ में जो है मीन, मीडियन, मोड और प्रोबेबिलिटी, ये चार जो है इसको ऐड किया गया है, और इंग्लिश में जो है होमोनिम्स को ऐड किया गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो सिलेबस में चेंजेस है, इसको ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ है कि फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी इसे भर सकते हैं इस फॉर्म को, लेकिन उनके पास जो डिग्री है वो 8 अक्टूबर 22 से पहले उनके पास होनी चाहिए। तो होप आपको ये जो वीडियो है इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, और आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.